Hello everyone, welcome back to my channel. So आज हम बनाने वाले हैं कुछ स्पेशल pomfretfry recipe, पर उसमें है दो टाइप के पॉपलेट्स, आप देख सकते हो। सबसे पहले हम लेंगे पॉपलेट को क्लीन करके, फिर हमको लगेगा ग्रीन चिली का पेस्ट है और उसमें जिंजर गार्लिक और ग्रीन चिली पेस्ट है, फिर सॉल्ट और टर्मरिक। और सबसे पहले हम ग्रीन का जो बैट पेस्ट है वो बना के लेंगे। अभी फ़िश में हम डालेंगे टर्मरिक पाउडर और ग्रीन चिली का पेस्ट, और फिर इसमें हम डालेंगे सॉल्ट, टेस्ट के हिसाब से सॉल्ट ऐड करेंगे। अभी ये ग्रीन चिली का पेस्ट भी हम तीखे के हिसाब से इसमें ऐड करेंगे। फिर इसमें हम ऐड करेंगे लेमन जूस। अभी ये ग्रीन चिली में है जिंजर गार्लिक और ग्रीन चिली और हमारा जीरा, उसका पेस्ट बना के लिया हुआ है। अब इस सारे जो मसाले हैं और जो इंग्रेडिएंट्स है इसको सारे को हम मिक्स करके लेंगे अच्छी तरह से। जो कोट होना चाहिए हमारे फ़िश के ऊपर, जो पॉपलेट फ़िश हम फ्राई करने वाले हैं आज, ये हमारा बनेगा green, green pomfret fish fry. अभी इसको हम अच्छे से जो है मसाला जो कोट करके लेंगे अंदर से भी और ऊपर से भी, जो हमारा अभी कोट हो गया है पूरी तरह से। अभी हम रेडी करेंगे रेड पॉपलेट fishfry. अभी इसके लिए भी हमने फ़िश को क्लीन करके लिया है। अभी हमने लिया है कोकम का जो अगर रहता है वो लिया है। अभी इसमें हमने डाला है रेड चिल्ली पाउडर और फ़िश मसाला पाउडर, सॉल्ट और टर्मरिक, ये इंग्रेडिएंट्स डाले हैं मसाले। और घर का जो हमारा मसाला रहता है वो हमने थोड़ा सा डाला है और रेड चिली वाला। अभी इसको हम सारा मिक्स करके लेंगे उसमें अगड़ में, कोकम के अगड़ में, और इसको हम फ़िश के ऊपर मिक्स करके लेंगे। आप देख सकते हो ये रेड पेस्ट कितना मतलब रेड रेड लग रहा है और कितना yummy भी लग रहा है। इसको हम अच्छे से अभी कोट करके लेंगे और मिक्स करके लेंगे। और दोनों फ़िश को हम मिक्स करने के बाद, हमारे सारे इंग्रेडिएंट्स मिक्स होने के बाद इसको हम मैरिनेट होने के लिए रख देंगे। अभी इसके ऊपर से हमने डाला है थोड़ा सा चने का आटा बाइंडिंग के लिए। पूरा जो हमारा पेस्ट है वो जो पूरा हमारे फ़िश के ऊपर बाइंड होने के लिए हमने इसमें थोड़ा सा चने का आटा डाला है। आप चाहिए तो चावल का आटा भी डाल सकते हो, आपके ऊपर है आपको कौन सा आटा इसमें यूज़ करना है। अभी इसको हम दोनों जो हमने मैरिनेट किया है फ़िश, रेड फ़िश और ग्रीन फ़िश, इसको हम मैरिनेट होने के लिए अभी रख देंगे। अभी ये मैरिनेट हो जाए आधे घंटे तक तो सबसे पहले हम लेंगे ये चावल का आटा। इसमें हमने डाला है सेमोलिना जो रवा रहता है बारीक, वो थोड़ा सा सॉल्ट ऐड करेंगे। और इसको हम फिर सॉल्ट ऐड करने के बाद इसमें हम डालेंगे थोड़ा सा रेड चिली पाउडर। और ये पूरा हमारा कोटिंग के लिए जो है ऊपर से हम कोट करने वाले हैं, ये अब हमारा रेडी हो गया है। यही हम कोटिंग के लिए यूज़ करेंगे। और, और ये कोटिंग हो जाने के बाद हम लेंगे एक कढ़ाई, मतलब हमारा जो पैन है फ्राई करने के लिए, उसमें ऑयल ऐड करेंगे। और सबसे पहले हम फ्राई करने वाले हैं हमारा ग्रीन पॉपलेट फ़िश। अभी है इसको हम ऊपर से कोट करके लेंगे मसालों के साथ और इसको हम ऑयल में डाल देंगे।
आप देख सकते हो इसको हम ऐसे ही मसाला थोड़ा थोड़ा ऐड करके इसको हम ये मिक्स करेंगे और कोट करेंगे। और फ़िश फ्राई करने के लिए हमको जो गैस है जो स्लो ही रखना है, क्योंकि फ़िश को पकने के लिए ज़्यादा टाइम नहीं लगता है। अभी ये एक साइड से फ्राई हो गए हैं तो हम दूसरी साइड से भी इसको फ्राई करके लेंगे। अभी इसको हम पलट रहे हैं। अभी ये दोनों साइड से फ्राई हो जाने के बाद इसको हम निकाल के लेंगे। इसको ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा फ़िश को फ्राई होने के लिए, क्योंकि हम, क्योंकि हमने थोड़ी देर मैरिनेट के लिए भी रखा था। और फ़िश ये ऐसा एक मतलब चीज़ है जो जल्दी से फ्राई हो जाते हैं, ज़्यादा टाइम नहीं लगता। आप देख सकते हो हमारा green fish, green pomfret fish fry कितना मस्त कुरकुरित, मतलब जो बोलते हैं क्रिस्पी हो गया है। अभी वो फ्राई हो जाने के बाद हमने रेड जो पॉपलेट फ़िश है उसको भी ऐसे ही कोट करके लिया है और इसको हम ऑयल में फ्राई करके लेंगे। आप देख सकते हो इसको भी हम स्लो गैस पे ही एक साइड से अभी फ्राई करेंगे और फिर हम दूसरे साइड से इसको फ्राई करेंगे। थोड़ा सा ऑयल हम साइड में डाल देंगे क्योंकि ऑयल कम हो गया था। अब ये स्लोली धीरे धीरे ये एक साइड से फ्राई हो जाए, फिर हमको इसको पलट के लेना है। आप देख सकते हो ये कितना अच्छा कलर आ गया है और टेस्ट के हिसाब से भी ये बहुत ही टेस्टी है, क्योंकि इसमें जो थोड़ा सा जो टैंगी टैंगीनेस रहता है वो भी है, जो हमने कोकम आगर डाला था उसका, और स्पाइसीनेस भी है। और फ़िश का फ़िश का टेस्ट तो पहले से ही उसमें है। और जो yummy yummy फ़िश अभी हमारी ये रेड फ़िश भी अभी रेडी हो रही है, इसको भी हम सेकंड दूसरी बाजू से हम धीरे धीरे पका के लेंगे। अभी देख सकते हो अभी हमारा red pomfret fish fry ready हो गया है। कितना टेस्टी लग रहा है खाने के लिए। आप भी ये recipe ज़रूर ट्राई कीजिए। दोनों recipe जो मैंने अभी बनाई है पॉपलेट की, वो वेरी Simple और इजी recipe है। ये बहुत ही yummy लग रहा है खाने के लिए। आप इसको राइस के साथ भी सर्व कर सकते हो, रोटी के साथ भी सर्व कर सकते हो, चपाती चपाती के साथ भी सर्व कर सकते हो, नहीं तो ऐसे भी स्नैक्स के साथ भी आप ऐसे ही ऊपर से लेमन जूस डाल के आप खा सकते हो। आप देख सकते हो हमारे दोनों फ़िश, मतलब दोनों टाइप के फ़िश अभी हमारे रेडी हो गए हैं। ये मुझे बहुत पसंद है ये फ़िश, तो मैंने ये दोनों टाइप के फ़िश आज बनाए थे। तो आपको भी ये recipe अच्छी लगी हो तो आप भी ये recipe ज़रूर ट्राई कीजिए और इस वीडियो को हमारे लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए और मेरे चैनल को भी सब्सक्राइब कीजिए। Thank you so much.